प्रिय विद्यार्थी साथियों, अनेक विद्यार्थी मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के द्वारा ग्रुप डी वर्ग चार के 708 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया में शामिल होने में रुचि दिखा रहे हैं। यह high court group D vacancy series का तीसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने आपको वैकेंसी की डिटेल्स बताई थी। दूसरे वीडियो में भर्ती प्रक्रिया के बारे में बताते हुए जानकारी दी थी कि आपका चयन केवल इंटरव्यू के आधार पर होगा, लिखित परीक्षा नहीं होगी। यदि अभी तक आपने वे वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, उनमें यकीनन आपको काम की बात मिलेगी। आप में से अनेक युवा साथी यह जानना चाहते हैं कि क्या इंटरव्यू का कोई सिलेबस है, इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा। आज के इस वीडियो में हम इसी के संबंध में चर्चा करेंगे। आप करियर एडवाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी पुश कर दीजिए। यह चैनल आपकी करियर यात्रा का सच्चा साथी सिद्ध होगा। अब मैं डॉक्टर मधुसूदन चौबे सर से अनुरोध करती हूँ कि वे साक्षात्कार के बारे में जानकारी प्रदान करें।
आप सभी को नमस्ते। कोई भी अवसर छोटा नहीं होता, कोई भी मौका गौण नहीं होता, हर अवसर अवसर है, हर मौका मौका है। विद्यार्थी साथियों, उच्च न्यायालय के माध्यम से आपको वर्ग चार या ग्रुप डी के पदों पर भर्ती प्राप्त करने का अवसर आपको मिला है। आप इसका लाभ अवश्य उठाइए। यह आपके लिए एक मौका है अपने आप को सिद्ध करने का भी। कहने को ये पद क्लास फोर्थ के पद हैं, लेकिन जिस तरह की प्रतिस्पर्धा है और यदि आपकी वित्तीय स्थिति ठीक नहीं है, आपको धनराशि की आवश्यकता है आगे की पढ़ाई को जारी करने के लिए और प्रतियोगी परीक्षाओं की अगली तैयारियों के लिए आपको कुछ न कुछ सहारे की आवश्यकता है, तो आप इस मौके का लाभ ज़रूर उठाइए। आज के इस वीडियो का प्रश्न ये है कि भर्ती के लिए होने वाले इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, क्या इसका कोई सिलेबस है। पिछले वीडियो में श्री पवन कुमार जी ने कमेंट लगाकर यह बात पूछी थी कि सिलेबस क्या है और इस पर वीडियो बनाइए। इसके अलावा भी बहुत सारे विद्यार्थियों ने हमसे संपर्क किया। तो विद्यार्थी साथियों, जो विज्ञापन जारी किया गया है उच्च न्यायालय के माध्यम से, उसमें इंटरव्यू के लिए कोई सिलेबस नहीं दिया गया है। अर्थात उसमें यह नहीं बताया गया कि इंटरव्यू में कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। लेकिन पिछले कई वर्षों से विभिन्न प्रकार के इंटरव्यू को समझते हुए, कुछ इंटरव्यू में शामिल होते हुए और कुछ इंटरव्यू हो जाने के बाद इंटरव्यू में शामिल हुए विद्यार्थियों से बातचीत करने के आधार पर जो अनुभव हमारे पास है, उससे हम आपको मार्गदर्शन देने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको किस प्रकार से इन इंटरव्यूज़ की तैयारी करनी चाहिए।
विद्यार्थी साथियों, सामान्यतः इंटरव्यू में जो बातें पूछी जाती हैं उनको हम कुछ भागों में बांट सकते हैं। हाँ, सबसे पहले जो बात पूछी जाती है वो होती है आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि से संबंधित, कि आपके परिवार में कौन-कौन है, आपके पिताजी माताजी आदि क्या करते हैं, आपके परिवार में किस प्रकार का व्यापार व्यवसाय है, आजीविका की व्यवस्था किस तरह की है। हाँ, इस बारे में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके बाद क्रम आता है आपकी खुद के बारे में पूछने का कि आप इस समय क्या कर रहे हैं, आपने जीवन का क्या लक्ष्य तय किया है, आप क्या बनना चाहते हैं, इस संबंध में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके बाद बारी आती है आपकी शैक्षणिक योग्यताओं को लेकर कि आपने कहाँ तक पढ़ाई की है, क्या आप अभी भी पढ़ाई कर रहे हैं। क्योंकि इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता काफ़ी कम मांगी है। जैसा आपको बताया जा चुका है कि ड्राइवर या चालक के लिए न्यूनतम कक्षा दसवीं मांगी गई है और अन्य पदों के लिए कक्षा आठवीं ही मांगी गई है। तो ऐसी स्थिति में आपसे यह पूछा जाएगा कि भाई आप अभी क्या कर रहे हैं और आप इतना यदि पढ़ लिए हैं, एम कॉम, एम एस सी कर लिया है, एम ए कर लिया, हो सकता है कि कुछ और उच्च डिग्रीधारी भी इस प्रक्रिया में सम्मिलित हो। तो ऐसे में वो आपसे ये पूछते हैं कि चूंकि आपने इतनी पढ़ाई की है फिर भी आप इन पदों पर भर्ती के लिए क्यों प्रयास कर रहे हैं, तब आपके पास बहुत ही सटीक उत्तर होना चाहिए। हाँ, याद रखिए कि ये न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है, यानी कक्षा दसवीं या कक्षा आठवीं पद के हिसाब से होना ही चाहिए। अधिकतम योग्यता पर अधिकतम शिक्षा प्राप्त करने पर कोई बंधन नहीं है। आप बहुत अधिक शिक्षा प्राप्त करके भी किसी भी पद की प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। बार-बार हम कह रहे हैं कि कोई पद छोटा नहीं होता है, लेकिन जब आपसे वहाँ प्रश्न पूछा जाए तो इसका संतुष्टिदायक और तर्कसम्मत और विश्वसनीय उत्तर आप दे सकें, इस तरह की मानसिकता आपको तैयार करनी होगी। इसके बाद आपसे आपकी रुचियों को लेकर, आपकी आ, और आपकी व्यक्तिगत जो भी कार्यप्रणाली है उसको लेकर प्रश्न पूछा जा सकता है। ये जो सब प्रश्न होते हैं ये प्रारंभिक प्रश्न होते हैं और इनका उद्देश्य होता है कि जो अभ्यर्थी है, कैंडिडेट है, उसे थोड़ा सहज कर दिया जाए ताकि उसके मन में जो डर है, तनाव है, चिंता है, वो दूर हो जाए। उसके बाद इंटरव्यू का जो दूसरा हिस्सा प्रारंभ होता है उसमें सामान्यतः जिस पद के लिए आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं ना, उस पद के बारे में पूछा जाता है। जैसे इस वैकेंसी की ही अगर अपन बात करें तो इसमें कौन-कौन से पद हैं, इसमें छह प्रकार के पद हैं। जैसे नंबर एक ड्राइवर या चालक, नंबर दो चपरासी या भृत्य, नंबर तीन चौकीदार या वॉचमैन, नंबर चार वाटरमैन या जलवाहक, नंबर पाँच माली या गार्डनर और नंबर छः स्वीपर। छह प्रकार के पद हैं। हर प्रकार के पद के व्यक्ति के अलग-अलग काम होते हैं। वाहन चालक को वाहन चलाना है, भृत्य को कार्यालयीन व्यवस्थाएं देखनी है और चौकीदार जो होंगे उन्हें वहाँ की सुरक्षा व्यवस्था को देखना है, जलवाहक जल का प्रबंध करेंगे, माली कोर्ट परिसर के जो उद्यान हैं उनकी देखरेख करेंगे और स्वीपर जो है वो साफ सफाई करेंगे। तो आपको इन पदों से संबंधित सभी काम कि ड्राइवर के क्या कार्य होते हैं, उन कार्यों को करने में कौन-कौन सी सावधानी की आवश्यकता पड़ती है, यातायात के कौन से नियम हैं, सड़क पर जो अलग-अलग प्रकार के चिन्ह लगाए जाते हैं उनके क्या मायने होते हैं, कहाँ पर हार्न नहीं बजाया जा सकता है, कहाँ एक निर्धारित गति से कम गति पर वाहन चलाना अनिवार्य होता है। और साथ ही साथ यदि छोटी बड़ी गड़बड़ियाँ हो जाती हैं वाहनों में तो उन्हें दूर करने की क्षमता भी जो ड्राइवर पद के लिए इंटरव्यू देने वाले अभ्यर्थी हैं उनमें होनी ही चाहिए, ताकि रास्ते में अगर ऐसी जगह पर गाड़ी बंद हो जाए जहां पर मैकेनिक की सुविधा लेना संभव ना हो तो वह वाहन चालक इतने स्मार्ट रहे कि वो छोटी-मोटी गड़बड़ियों को ठीक कर सके। साथ ही साथ जो विभिन्न प्रकार के वाहन होते हैं जैसे लाइट मोटर व्हीकल हैं या हैवी मोटर व्हीकल हैं, उन सब के बारे में भी अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। भृत्य जो होंगे, चपरासी जो होंगे, उन्हें भी उनके कार्य के संबंध में पता होना चाहिए कि किस तरह से बातचीत की जाएगी, किस तरह से जल आदि दिए जाएंगे, किस तरह से बेल बजने पर उपस्थित होना है, कैसे अभिवादन किया जाएगा, किस तरह से फाइलें लाई जाएगी, किस तरह से कार्यालय में व्यवहार किया जाएगा। चौकीदार बहुत हिम्मती होना चाहिए, साहस होना चाहिए, कद काठी भी अच्छी होनी चाहिए चौकीदार की, विश्वसनीयता उसकी बातों से प्रकट होनी चाहिए, ईमानदारी और निष्ठा होनी चाहिए, क्योंकि चौकीदार के भरोसे बहुत सारी जिम्मेदारियां सौंप दी जाती है या छोड़ दी जाती है। जलवाहक को भी जल से संबंधित, उसकी शुद्धता से संबंधित बातों की जानकारी होनी चाहिए। माली को विभिन्न प्रकार के पौधों के बारे में मालूमात होनी चाहिए। अलग-अलग प्रकार के फूल के, फल के पौधे किस-किस तरह की जलवायु में पनपते हैं, कैसी मिट्टी उसके लिए होती है, किस मौसम में पौधों को लगाया जाता है, उनकी देखरेख कैसे की जानी चाहिए, खाद आदि के संबंध में उसकी जानकारी होनी चाहिए। साथ ही साथ चूँकि ये न्यायालय आदि में जो उद्यान होते हैं उसके लिए माली की आवश्यकता होती है, तो न्यायालय में जो अलग-अलग प्रकार के पौधे लगाए जाते हैं उनमें अधिकांशतः सजावटी पौधे होते हैं, तो उनकी कतरन वगैरह कैसे की जाती है, ये सब बातें भी माली को पता होना चाहिए।
इसी तरह से स्वीपर यानी सफाई का कार्य स्वीपर का होगा तो सफाई के प्रति उसकी तत्परता उसकी बातचीत से प्रकट होना चाहिए। आ, तो इस तरह से आप यह काम कर सकते हैं कि जिस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, आपको पता है ना, पहले वीडियो में बताया गया है कि एक अभ्यर्थी इनमें से किसी एक ही पद के लिए आवेदन कर सकेगा। अभी तक विज्ञापन में जो लिखा गया है, नियम या निर्देश दिए गए हैं, उसमें आप केवल एक ही पद के लिए आवेदन कर सकेंगे। तो आप पहले तय कर लीजिए कि छह पद में से किस पद के लिए आप आवेदन करने जा रहे हैं। ड्राइवर वाली जो बात है उसी में आपके पास लाइसेंस आदि चाहिए और वाहन चलाने की क्षमता चाहिए, तो वो देख लीजिए। अगर आप उसमें हैं तो और किस ज़िले से आवेदन करना है, तमाम ज़िलों में अलग-अलग पद है, किसी ज़िले में कोई पद नहीं भी है। जैसे अभी तक जो विज्ञापन है उसमें बड़वानी ज़िले की वैकेंसी जो हमने देखी है उसमें ड्राइवर या वाहन चालक का पद दिखाई नहीं दे रहा है। तो आप बहुत सावधानी से देख लीजिएगा कि कौन से ज़िले में कौन से पद हैं, आप किस ज़िले में रहते हैं, उस ज़िले में आपकी इच्छा का पद है या नहीं उसे पता कर लीजिए, और नहीं है तो आप किसी अन्य ज़िले के लिए आवेदन करना चाहें तो उसकी व्यवस्थाएं देख लीजिए। हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि क्या कोई अभ्यर्थी किसी दूसरे ज़िले के लिए आवेदन कर सकता है और किस ज़िले में कितने ज़्यादा पद हैं और कहां पर आवेदन करने से फ़ायदा हमें मिलेगा। तो आप इस सीरीज के अगले वीडियोस की आप प्रतीक्षा कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि आपको यह सब लाभ मिलता रहे। अब अगर आपने चुन लिया है कि भाई मुझे इस पद के लिए आवेदन करना है, तो अब आप एक काम करिए कि जिस भी ज़िले में आप रहते हैं उसके ज़िला मुख्यालय पर स्थित न्यायालय में आप जाइए समय निकालकर, और वहाँ पर ड्राइवर भी मिलेंगे जो जज साहब की गाड़ी चलाते हैं। इसी तरह से चपरासी, चौकीदार, जलवाहक, स्वीपर आदि मिलेंगे। आप उनको ऑब्जर्व कीजिए, आप उनसे बातचीत कीजिए, उनकी कार्यप्रणाली आदि को समझने की कोशिश कीजिए ताकि आपको उनका प्रैक्टिकल नॉलेज मिल सके। आपका यह चैनल भी प्रयास करेगा कि इन समस्त व्यक्तियों से संपर्क किया जाए और उनसे बातचीत करके उनकी ही आवाज़ में वीडियो बनाए जाएं, और यदि उन्हें संकोच हो और वो यदि चैनल पर नहीं आना चाहते हों तो उनसे बातचीत करके जो निष्कर्ष निकले उसके आधार पर आपको प्रैक्टिकल जानकारी भी दी जाए कि जो लोग ऑलरेडी कोर्ट्स में ड्राइवर, चपरासी, चौकीदार, जलवाहक, माली या स्वीपर के तौर पर कार्य कर रहे हैं, उन्हें कौन-कौन से कार्य करना हो रहा है और क्या-क्या उनके बारे में खास बात है, और जब उनकी भर्ती हुई थी तो उनसे किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे, यह भी हम पता करेंगे, आप भी पता कीजिए। इस तरह से हम सब मिलकर इसका लाभ उठाएंगे और आगे भविष्य में बहुत ऊंचे पद पर जाने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्राप्त करेंगे। मुझे यह उपयोगी बात कहने का मौका मिला, इसके लिए करियर एडवाइस चैनल की परिश्रमी संचालिका और आपके लिए सदैव मेहनत करने वाली प्रीति गुलवानिया जी के प्रति आभार। आप सभी को शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आशा है आपको यह वीडियो उपयोगी लगा होगा। ग्रुप चार डी की भर्ती पर वीडियो की श्रृंखला जारी रहेगी, आप इसका लाभ उठाते रहिए। वीडियो को अपने साथियों के साथ साझा कीजिए। बेहतर कल के लिए आज ही जुड़िए इस यूट्यूब चैनल से। ऐसे ही उपयोगी वीडियोस के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी पुश करें। हमारी मेहनत बनेगी आपकी सफलता का आधार। Best of luck.